साधर प्रणाम, मैं हूँ नीर्जा चौधरी हम पढ़ रहे थे उत्राखंड के इतिहास के बारे में जिसमें हम एतिहासिक काल का ध्यन कर रहे थे इसी क्रम में हम आज एतिहासिक काल जोकी प्राचीन काल है जिसे हमने दो भागों में पढ़ा था आज उसका दूसरे भाग के बारे में हम पढ़ेंगे एतिहासिक काल जिसमें आज हम बात करने वाले हैं कार्टिके इपूर राजवन्ष या कत्योरी वन्ष के बारे हर्श की मृत्यू हो जाती है और हर्श की मृत्यू के बाद उत्राखंड में बहु राजक्ता की मट के पास कार्दी के पूर बनी और बाद में राजधानी अलमोडा के कत्यूर घाटी के बैजनात यानि बागेश्वर में रही इस वन्ष का इतिहास बालेश्वर, कंडारा, पंडुकेश्वर, बैजनात इन इस्थलों से कुटिला लिपी में प्राप्त ताम्र लेखों के आधार पर ही लिखा गया है, यानि कि कार्दी के पूर बन्ष के संबंद में जितनी भी हमें एतिहासिक जानकारियां हैं, वो इन ताम्र लेखों के आधार पर ही हैं, इन ताम्र लेखों के आधार पर इस बन्ष के इतिहास को लिखा गया, और इनी साक्षियों के आधार प के अनुसार इस वन्ष का प्रथम राजा था बसंद देव और इसने परम भट्टारक महाराजा दिराज परमेश्वर की उपाधी धारण की थी और बसंद देव के बाद खरपर देव का उलेख मिलता है इसके बीच में राजाओं के संदर्व में कोई उलेख नहीं है तो ऐसा कि बसंद देव के बाद खरपर देव राजा बना कलहन की राज薹त रंगिनी है जिसमें कश्मीरी राजा ललिता दित्टे मुकतापीड द्वारा गडवाल जीतने का उलेख है दिया थी प्रशनी बनते हैं पहली चीज ललिता दिक्त मुकतापीड से संबन्दि इसने किस ख पर आक्रमन किया था या किस छेत्र पर इसने विजय प्राप्त की थी दूसरा प्रश्न यहां पर यह है कि राज तरंगी नहीं किसने लिखी थी तो कलहने लिखी थी जब हम भारत के इतिहास के संदर्म में पढ़ेंगे उस समय हम इनसे समदंदित इसपष्ट जानकारियों का अभी वहाँ पर व्याख्या करेंगे आगे बरते हैं संभवता इसी समय खरपर देव कार्थी के पूर पर कपजा किया और नए राजवन्ष की स्थापना की खरपर देव राजा यशो वर्मन जो की कन्नोज का राजा था उसका समकाली इन था खरपर देव के बाद कल्यान राज शासक बना और कल्यान राज की पतनी थी लद्धा देव यह इंपोर्टेंट कोश्चन है यहाँ पर लद्धा देवी से संबंधे इस वन्ष का यानि की खरपर देव वन्ष का अंतिम शासक इसका पोता यानि की त्रिभूवन राज था इसने भी परमभटारक अधिराज परमेश्वर की उपादी एक था त्रिभूवन राज जो की इस वन्ष का अंतिम शासक था और दूसरा वसंत देव जो सबसे पहले इसने इस उपादी को धारण किया था बाद में आगे बंगाल का शासक है धरमपाल धरमपाल ने गड़वाल पर आक्रमन किया औ और ऐसा अनुमान है कि संभवता इसी समय खरपरदे वन्ष के इस्थान पर निम्बर वन्ष की स्थापना हुई थी यहां निम्बर वन्ष से संबंदित एक महतोपूर्ण प्रशन आता है जो परिक्षाओं में अक्सर पूछा जाता है कि निम्बर किस मताव लंडी थे तो इस्थगण देव शासक बनता है और इस्थगण कार्थिकेपुर्वन्ष का पहला शासक था जिसने पूरे उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया था किसने उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया था कार्थिकेपुर्वन्ष का शासक था इस्थगण देव इसने पहली बार ऐसा किया था कि उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास इसने किये इस्टगन देव ने जागेश्वर में नवदुर्गा महिश्वर्दिनी, लकुलीश और नटराज के मंदिरों का निर्मान कराया इस्टगन देव भी शैव मतावलंबी था और उसने जागेश्वर में इन मंदिरों का निर्मान कराया ध्याम रखिएगा कौन सा नव दुरगा महेशुब मर्दीनी लकुलीश और नटराज इश्टगण देव के बाद उसका पुत्र ललित शूरदेव शासक बना जो की बहुत महत्वपूर्ण है कि इश्टगण के बाद शासक कौन बना तो ललित शूरदेव शासक बना पांडू केश्वर तामरपत्त में इसे इंपोर्टेंट इसलिए है ललित शूरदेव तोकि इसे कली कलंक पंक में मगन धर्ती के उद्धार के लिए वराहा अवटार के समान माना गया तो ऐसा उल्लेक कि कली कलंक पंक में मगन धर्ती के उद्धार के लिए वराह के समान माना गया है, किसको वराह के समान उत्तराखंड में माना गया है, तो ललित शूर देव को, इससे संबंदित उल्लेक कहां मिलता है, इससे संबंदित उल्लेक मिलता है पांडुकेश्वर ता बैजनात मंदिरों के निर्माण में सहयों किया भूदेव के द्वारा ये दो महत्वपोर्ण कारे किये गए प्रशन पूछा जाता है कि उत्राखन में बहुत धर्म का विरोध किस ने किया था तो भूदेव ने बहुत धर्म का विरोध किया था और बैजनात के मंदिरों का निर्माण किसने किया था, या करवाया था, तो वो किसने करवाया था? भूदेव ने. बालेशोर पांडुकेश्वर तामरपत्र लेखों के अनुसा सलोडा दित्य का पुत्र इच्छर देव ये राजा बनता है और उसके बाद सलोडा दित्य वन्ष की इस्थापना की जाती है यानि कि इच्छर देव के शासक बनते ही सलोडा दित्य वन्ष की इस्थापना उत्तराखंड में हो गई है और इसने भूवन विख्यात दुर्मादाराती सीमान बिनी वैधत्य दीख्षादान दक्षेक गुरु हो यानि कि विश्व विख्यात दुर्दान्त शत्रूं की पत्नियों को वैधत्यों की दीख्षा देने में सफल गुरु यह उपाधी धारण की थी आगे चल कर कत्यूर घाटी में आसंती देव द्वारा आसंती देव वन्ष की इस्थापना होती है और इस वन्ष का अंतिम शासक है ब्रह्म देव ब्रह्म देव जोगी एक कमजोर और बहुत ही भोगी शासक था जागरों में इसका वरणन मिलता है प्रश्न इंपोर्डेंट है कि जागरों में किस का वरणन मिलता है जागरों में ब्रह्म देव का वरणन मिलता है और जागरों में इसे किस नाम से जाना जाता है इसे वीर उध्या के थे और शील वाहन को इनका आदि पुरुष माना जाता है। इस्ट देवता इनके कार्थिके और कुमाओ के लोग इन्हें लोक देवता के रूप में मानते हैं। कार्थिकेपुर के अवसान पर सूर्य अस्त हो गया और रात्री हो गई। कुमाओ क छेतर में आज भी यह बात प्रचलेथ है।olla कि इस छेतर के उध्धार के लिए इस छेतर में जितने भी सामजिक और जीरन और जन्ता की भलाई के कारिक किए गए। उसके लिए जनता यह मानती थी कि कार्दिकेपुर्वन्ष के अवसान पर सूरे अस्त हो गया और रात्री हो गई। इन शासकों की राजभाशा संस्कृत और भाशा पाली थी। कार्दिकेपुर्शासन तीन भागों में विभग्द था, शीर्ष सत्ता नरेश के हाथ में थी, फिर राज्य जिसका प्रधान उपरिक या राज्यपाल कहा जाता था, फिर जिले जिलों को विशय भी कहा जाता था और विशयों का प्रमुख होता था विशय पती। इसके बाद कत्यूरी राज्यकुल कितने जिलों में विभग्द था, कत्यूरी राज्यकुल पांच जिलों में विभग्द था, बहुत सारे अधिकारियों के लिए अन्य अन्य उपाधियां दी गई हैं जिनमें हम प्रमुख ले रहे हैं जो की परिक्षा में पूछी गई दांडिक जो दंडधारी होता था उसको दांडिक कहा जाता था खडगिक जो खडगधारी सिपाही होता था उसे खणगिक कहा जाता था और दोशापराधिक यानि कि अपराधियों को पकड़ने वाला सर्वोच अधिकारी दोशापराधिक कहलाता था इन राजाओं की अर्थ व्यवस्था का आधार था कृशी वन और खनिज संपदा यानि कि कृशी वन और खनिज संपदा के आधार पर यहां की अर्थ व्यवस्था चलती थी जोशी मठ का नरसिंग मंदिर बसंद देव के द्वारा और जबकि परम देव के द्वारा बदरीनाथ मंदिर को भूधान किया गया था यह important है कि नरसिंग मंदिर का निर्मान किस ने कराया था पहला तो यही है कि कत्यूर शासकों ने कराया था और किस शासक ने कराया था बसंत देव ने इसका निर्मान कराया था जागेश और मंदिरों का निर्मान और जीर्ण उधार यह प्रश्ण भी पूछा जाता है तो जागेश और मंदिरों का निर्मान और जीर्ण उधार यह कत्योरी शासकों के द्वारा कराया गया था important question है अन्य महतुपूर्ण question ये है कि आदिगुरु शंकराचारी किसके समय में उत्तराखंड आए थे यानि कि आदिगुरु शंकराचारी का उत्तराखंड आगमन हुआ तो उस समय किसका शासन था उस समय शासन था इश्ट देव का शंकराचारी ने बौध धर्म के प्रभाव को समाप्त करके हिंदु धर्म की पुनर इस्थापना की थी बद्रीनाथ, केदारनाथ मंदिरों का पुनरुद्धार और जोतिरमठ की इस्थापना की थी और सन 820 ईश्वी में केदारनाथ में ही आदे गुरु शंकराचारे ने अपना शरीत त्याग दिया था यहां पर इसके साथ ही प्राचीन काल से संबंदी जितना एतिहासिक विवरण हमें उत्राखंड का प्राप्त है वो सभी अगले वीडियो में हम जानेंगे कि एतिहासिक काल के अंतरगती मद्ध काल में यानि कि कुमाओं और गड़वाल उन इस्थानों पर किस तरीके के शासक रहे और किन-किन शासकों का शासन रहा कैसी व्यवस्था ही रही आप लगातार साथ बने रहेगा प्लीज वीडियो को शेर जरूर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और कमेंट जरूर कीजेगा क्योंकि हम वही प्रशन लेकर आ रहे हैं जो परिक्षा की दृष्टी से महतोपूर्ण है अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे तब तक के लिए आप सभी लगातार साथ बनी रहें नमस्कार